Good morning dear students, welcome my channel RJ BIOLOGY for medical. I am Rajesh Kumar and, uh, today I am going to tell you about phylum Platyhelminthes. जब आप Platyhelminthes के बारे में पढ़ते हैं तो first you know what is the means of Platyhelminthes. Platy, platy means plate, like a paper, flat. Helminthes worm. तो फ्लैट वर्म जो है वो इस Platyhelminthes के अंदर आएगा। अब इसके सारे जो कैरेक्टरिस्टिक है उसको हम लोग एक ट्रिक के माध्यम से पढ़ते हैं। आप सब लोग बहुत ध्यान से पढ़िएगा, because many students comment me कि सर हम जब फाइलम को लर्न करते हैं तो after some time we forget it. तो आप इसे ध्यान से पढ़िएगा, बिल्कुल परेशान होने की बात नहीं है और बहुत इजी वे से आप इसे लर्न कर लेंगे। ओके, तो now I start my topic Platyhelminthes. सिर्फ आप इसके एक एक अल्फ़ाबेट को माइंड में रखिए और उस अल्फ़ाबेट को किससे किससे मैंने डिनोट किया है वो सिर्फ याद रखिए, और आपको पूरा Platyhelminthes के जितने भी कैरेक्टर हैं वो सिर्फ इसी के एक एक वर्ड, एक एक अल्फ़ाबेट से मिल जाएगा। Okay, first alphabet is P. P donate करता है आपके पैरासाइट्स को, क्योंकि मोस्टली जो Platyhelminthes के अंतर्गत आपके एनिमल्स हैं, जो वर्म हैं, वो मोस्टली जो है वो पैरासिटिक हैं। इसमें एक बहुत अच्छा क्वालिटी है या प्लेनेरिया है, इसमें मोस्ट रीजनरेशन पावर है पाई जाती है। अगर इसको आप जो है छोटे-छोटे खंडों में तोड़ दें तो पुनः ये डेवलप हो जाएगा। सेकेंड वर्ड लॉन्गिट्यूडनल एपिडर्मिस। इसमें जो एपिडर्मिस है आपकी वो लॉन्गिट्यूडनल पाई जाती है और लॉन्गिट्यूडनल तो है ही है, साथ ही साथ सर्कुलेटेड है। ठीक है, next A, A means acoelomate.
इसमें किसी प्रकार की कोई सिलोम नहीं होगी because flat worm है ना, चपटा कृमि है। सोचिए कैसे इसमें सिलोम हो सकता है, नहीं हो सकता। टी, टी डोनेट करता है, पहला चीज तो ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है, इसमें एक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड एंडोडर्म दोनों तीनों जो जर्म लेयर है वो पाई जाती हैं, तो ट्रायोब्लास्टिक है। और इसके पहले जब आप पढ़ रहे थे वो डिप्लोब्लास्टिक थे। जो थिक क्यूटिकल लेयर है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है डाइजेस्टिव एंजाइम से, किसमें, होस्ट सेल से, क्योंकि पैरासिटिक है ना, इसलिए आपका एच जो है वो डोनेट करता है पहला हुक एंड सकर्स, ये इसमें पाया जाता है Platyhelminthes में, क्योंकि पैरासिटिक होते हैं तो ये क्या करते हैं, हुक की सहायता से होस्ट बॉडी में अपने आप को रोक लेते हैं, सकर्स के माध्यम से सक करेंगे। और एच ही डिनोट करता है आपके हेलमिंथोलॉजी। हेलमिंथोलॉजी मीन्स ये स्टडी होती है जो ह्यूमन में पैरासिटिक फॉर्म में काज या पैरासिटिक फॉर्म में बॉडी में पाए जाते हैं और इन्फेक्शन फैलाते हैं, वो जो स्टडी हेलमिंथोलॉजी कहलाती है। ई डोनेट करता है आपके एंडोपैरासिटिक होंगे, मैं एक फिगर के माध्यम से भी आपको दिखाऊंगा एंडोपैरासिटिक को। एल डोनेट करता है लेडर लाइक नर्व सिस्टम, इसका जो नर्व सिस्टम है वो लेडर लाइक है। एम डोनेट करता है जो इसका मसल्स है, जो बॉडी वॉल का मसल्स है वो कैसा, मेसोडर्मल का बना होता है। आई डोनेट करता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक तो पहला आपका इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव, क्योंकि विदाउट एनएस का होता है, माउथ तो है पर एनएस नहीं है। दूसरा ये डोनेट करता है किसको, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, और महत्वपूर्ण है आपका इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। इसमें जो डेवलपमेंट वो कैसा है, इनडायरेक्ट है। एन डोनेट करता है इसमें आप में, इसमें नहीं पाया जाता है क्या, not found skeleton and circulatory system, circulatory system भी नहीं पाया जाएगा और स्केलेटन भी नहीं होगा। नेक्स्ट टी डोनेट करता है टिश्यू ऑर्गन ग्रेड, जो ऑर्गन है वो टिश्यू ग्रेड पे है। एच डोनेट करता है आपका, इस Phylum से ही हेड आता है, इससे पहले हेड की बारे में बताया नहीं गया, ये Platyhelminthes से हेड की स्टार्टिंग है तो हेड बता रहा है, और एनएस तो पाया ही नहीं जाना है, इसीलिए इसका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो इनकम्प्लीट हो गया। क्लियर। ई आपके डोनेट करता है इसमें एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स को, क्योंकि इसमें फ्लेम सेल होती है और फ्लेम सेल के माध्यम से इसमें एक्सक्रीटरी होती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। एस पहला तो डोनेट करेगा कि जो इसमें सरफेस बॉडी रेस्पिरेशन होता है, जो रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है वो बॉडी सरफेस के माध्यम से होती है। और एस ही डोनेट करेगा इसके सिमेट्री के, कैसे सिमेट्री है, बायलेटरल मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके पहले हम लोग जो पढ़ रहे थे वो रेडियल सिमेट्री के बारे में पढ़ रहे थे। लास्ट में जो जी आता है वो डोनेट करता है गैगनबर्ग को। क्यों? क्योंकि गैगनबर्ग ने ही Platyhelminthes नेम सजेस्ट किया था। तो ये Platyhelminthes के सारे कैरेक्टर हो गए। हम लोग थोड़ा सा इसके लार्वा और लार्वा स्टेज और कुछ इसमें पाए जाने इसके अंतर्गत आए, आ, आने वाले वर्म्स के बारे में देख लेते हैं। पहला है आपका फैसियोला, लिवर फ्लूक भी कहते हैं। कहाँ पाया जाएगा? पाया जा रहा है कहाँ? आपके बाइल डक्ट में, of liver of sheep and goat, goat and sheep के लिवर से जो बाइल, बाइल डक्ट निकलती है उसमें पाया जा रहा है। और अगर इसमें आप लोग देखते हैं फैसियोला के बारे में तो दो चीजें कह सकते हैं कि ये जो है आपके सिरोसिस या रूट लिवर को कॉज करता है। और थोड़ा सा देख लीजिए तो इसका जो क्यूटिकल है वो आपका स्पाइनी होगा या attach to bile duct by posterior suckers जो इसमें पाया जा रहा है, श्वसन है वो एनारोबिक है, क्योंकि कहाँ पाया जा रहा है? लीवर से निकलने वाली जो बाइल डक्ट है ना, ठीक है। और ये है कि लाइफ हिस्ट्री इन्वॉल्व करती है टू होस्ट में। पहला है आपका प्राइमरी होस्ट जिसको सीप एंड गोट कहेंगे, सेकेंडरी जो होस्ट है उसको हम लोग गार्डन स्नेल बोल देते हैं ना, जिसमें आपका पेनोर्बिस है, लेमनिया है और बुलनेस है, गार्डन स्नेल। इसमें बहुत सारी आपकी लार्वा स्टेज हैं, इंपॉर्टेंट है इसलिए महत्वपूर्ण ध्यान से पढ़िएगा। जैसे कि स्टेज में अगर हम बात करेंगे इसके लार्वा स्टेज में, तो इसमें आपका है मिरेकिडम, स्पोरोसिट्स है, रेडिया है, सर्केरिया है एंड मेटासर्केरिया है। अब प्राइमरी होस्ट जो सीप है, गोट है, उसमें जब इन्फेक्टेड करेगी तो वो स्टेज कौन सी होगी ये भी पूछा जाता है आपका। मेटासर्केरिया है। सेकेंडरी होस्ट के इन्फेक्टेड स्टेज है वो स्टेज है आपके मिरासिडम। नेक्स्ट आपका आता है इसमें किस्टोसोमा, जिसको ब्लड फ्लूक बोलेंगे। कहाँ पाया जा रहा है? पाया जा रहा है veins of human bladder and intestine. Unisexual है, यूनिसेक्सुअल है। जो लार्ज मेल है वो कैरिज करते हैं और फीमेल कहाँ आपके गाइनोकार्पिक जो कैनाल है जिसको वेंट्रल साइड्स बोलते हैं वहां पर पाया जाएगा। Life history shows sexual dimorphism, और इसमें जो लाइफ हिस्ट्री है इसमें भी इसके भी टू होस्ट हैं। जो प्राइमरी होस्ट है वो आपका मैन है, सेकेंडरी होस्ट जो है वो गार्डन स्नेल है इसका। इसमें भी जो लार्वा स्टेज है उसमें अगर हम देखें तो मीरासिडम है, स्पोरोसिट्स है एंड एंड सर्केरिया है। जो मैन को इन्फेक्टेड करने वाली स्टेज है उसमें आपका सर्केरिया है और जो सेकेंडरी होस्ट स्नेल को करती है वो है आपका मिरासिडियम। लार्वा अगर ह्यूमन बॉडी में करता है तो क्या है, जब पॉन्ड में आप स्नान करते हैं, बाथिंग करते हैं, तो उस कंडीशन में ह्यूमन बॉडी के अंदर आ जाता है। डैमेज क्या करेगा, लिवर, इंटेस्टिनियल डिसऑर्डर। नेक्स्ट आता है आपका टीनिया सोलियम, जिसको पॉर्क वर्म भी कहते हैं। Flat white ribbon like size four metre into six metre long. इसमें अगर बात करते हैं तो थ्री रीजन है। फर्स्ट आपका head with hook and suckers, neck for forming new proglottids, एंड थर्ड है आपका लॉन्ग स्ट्रोबिलिया लगभग 850। इसमें जो टीनिया सोलियम है इस ह्यूमन गट पैरासाइट्स है। कैसा होता है ये जो है attach in intestinal wall by hook and suckers and sporozoites nutrition, anaerobic respiration होता है इसमें। हार्माफ्राइड है, सेल्फ फर्टिलाइजेशन है। और मान मैन में इन्फेक्शन कैसा होता है? इन्फेक्शन होता है जब under cook pork containing insides larva cysts. जैसे मैन जो है वो सुअर के मांस को पूर्ण रूप से पकाए ना और वैसे खा जाता है तो उस कंडीशन में मैन में पहुंच जाता है। इसमें भी टू होस्ट में लाइफ स्टेज की इन्वॉल्व है। पहला है आपका मैन एंड सेकंड है पिग। लार्वा स्टेज की अगर बात करें तो उसमें आपके ऑन्कोस्फीयर्स है, हेक्साकैंथ है, ब्लेडरवर्म है एंड सिस्टिसेरस है। इन्फेक्टेड स्टेज जो है अगर प्राइमरी मैन के बॉडी में आएगा तो वो आपके सिस्टिसेरस में आएगा और अगर पिग में पहुंचेगा तो ऑन्कोस्फीयर्स में पहुंचेगा। इसमें जो डिसीज होनी है वो डिसीज आपके सिस्टिसेरोसिस डिसीज होती है। कुछ इसके एग्जाम्पल हैं, उनको भी आप देख लीजिए, जैसे कि फैसियोला हिपेटिका है, इसको हम लोग स्लीप लिवर फ्लूक के नाम से जानते हैं। फैसियोला गिगेंटिका है, इसको कैटल लिवर फ्लूक के नाम से जानते हैं। क्रिस्टोसोमा मैनसोनी है, इसको ह्यूमन ब्लड फ्लूक के नाम से जानते हैं। फैसिलोप्सिस जो बस्की है, इसको हम लोग जो है इंटेस्टिनल फ्लूक के नाम से जानते हैं। पैरागोनिमस वेस्टरमेनी है, इसको लंग फ्लूक के नाम से जानते हैं। टीनिया सोलेम है, इसको हम लोग पॉर्क टेपवर्म के नाम से जानते हैं। टीनियम सैगिनेटा है, इसको हम लोग बीफ टेपवर्म के नाम से जानते हैं। इकाइनोकोकस ग्रेनुलोसस जो है इसको डॉग टेपवर्म के नाम से जानते हैं।